जब भी कभी आपको cos theta 1 into cos theta 2 minus sin theta 1 into sin theta 2 इस फ़र्म में question मिल है तो इसका short trick आपको cos theta 1 plus theta 2 होता है तो देखिए यहाँ जो theta 1 plus theta 2 है दोनों एंगल में है और यहाँ जो dot है बीच में है इसका मतलब गुन्दा में है तो देखिए nc88.3 का जो question है दूसरा उसमें cos theta 1 into cos theta 2 minus sin theta 2 into sin theta 2 देखिए यहाँ जो point है निच्चे है इसका मतलब दसम्दा है यहाँ जो बीच में है इसका मतलब गुन्दा है तो देखिए यह theta 1 का काम करेगा तो यहाँ वी theta 1 यह theta 2 तो यहाँ वी theta 2 बाकी यह दोनों cos यह दोनों sin तो cos दोनों यह अंगल को जोल देंगे cos 90 degree या फिर sin 0 degree इसका अच्छा लगे तो वीडियो को अपने दोस्तों को बाश्विश्यल करिए धने बाद